नमस्कार, आप देख रहे हैं R9 TV, मैं हूं आपके साथ आशिमा त्यागी। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर के साथ। तो बता दें कि आर्टिकल 370 को लेकर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई टल गई है। तो ये बड़ी खबर सामने आ रही है। 370 को लेकर जो याचिका दायर की गई थी उनको फिलहाल रोक दिया गया है। तो ये बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहे हैं, 370 को लेकर दायर याचिकाओं पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी थी, जिस पर फिलहाल रोक लगा दी गई है। सीजेआई ने दोबारा याचिका दायर करने को कहा है। तो एमएल शर्मा और KASHMIR टाइम्स की संपादक ने ये याचिका दायर की थी। तो याचिका में आर्टिकल 370 हटाए जाने का विरोध है। KASHMIR में पत्रकारों से सरकार का नियंत्रण हटाने की मांग इस याचिका में की गई, तो जिसे फिलहाल टाल दिया गया है। दो याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए चीफ जस्टिस रंजन गोगोई ने दोबारा याचिका दायर करने को कहा है। बता दें कि पहली याचिका में आर्टिकल 370 हटाए जाने का विरोध किया गया है, तो वहीं दूसरी याचिका में KASHMIR में पत्रकारों पर से सरकार का नियंत्रण हटाने की मांग की गई है। पहली याचिका एमएल शर्मा ने दायर की, तो वहीं दूसरी याचिका KASHMIR टाइम्स की संपादक ने दायर की थी। और इससे पहले दाखिल एक याचिका पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जम्मू KASHMIR का मामला संवेदनशील है और इस पर केंद्र सरकार को थोड़ा वक्त दिया जाना चाहिए। तो फिलहाल इस सुनवाई को टाल दिया गया है। जो दोनों याचिकाएं हैं उनको टालते हुए दोबारा से याचिका दायर करने को कहा है। बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे। केंद्रीय गृह मंत्री AMIT SHAH ने हरियाणा के जींद से चुनावी अभियान का आगाज किया है। आस्था रैली को संबोधित करते हुए गृह मंत्री AMIT SHAH ने चुनावी बिगुल फूंक दिया है। आपको बता दें कि एकलव्य स्टेडियम में इस रैली को आयोजित किया गया। तो आपको बता दें कि शाह ने नेताओं को जीत का मंत्र दिया है। चौधरी बीरेंद्र सिंह ने रैली का आयोजन पूर्व केंद्रीय मंत्री चौधरी बीरेंद्र सिंह की तरफ से किया गया। तो उनकी पत्नी प्रेमलता जींद जिले के उचाना से बीजेपी की विधायक भी हैं और इस मौके पर सीएम मनोहर लाल समेत बीजेपी के कई दिग्गज नेता मौजूद रहे। तो रैली में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। सुरक्षा को देखते हुए 1500 से ज्यादा पुलिस वाले भी तैनात किए गए थे। तो बीजेपी का यहां रैली कर जाटों को लुभाने की पूरी कोशिश है। तो जींद कहीं ना कहीं सबकी निगाहें इस पर टिकी हैं और जींद से गृह मंत्री AMIT SHAH ने चुनावी अभियान का आगाज करते हुए जीत का मंत्र बीजेपी नेताओं को दिया।
मैं तो हरियाणा में जब जब राष्ट्रीय अध्यक्ष से नाते झोली लेकर आया, हरियाणा वासियों ने मेरी झोली बड़े प्यार से कमल के फूलों से भरकर मुझे वापिस भेजा है।
मैं विधानसभा चुनाव में आया, आपने पूर्ण बहुमत की सरकार बना दी। मैं लोकसभा में आया, इतना प्यार दिया कि मोदी जी के नेतृत्व में 300 पार हरियाणा की जनता ने हमें करा दिया, हरियाणा की जनता ने करा दिया। और इस बार भी जब चुनाव होगा, मुझे मालूम है कि वीर भूमि फिर से एक बार मोदी जी को आशीर्वाद देगी, हमारे मनोहर लाल जी को आशीर्वाद देगी।
एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ से पहले इस पूरे इलाके के सब लोग पंजाबी थे, लेकिन एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ के बाद पंजाब में जो आज पंजाब है वहां के रहने वाले लोग पंजाबी कहलाए, हम अगर कहलाते तो हम हरियाणवी कहलाए, हम हरियाणा के रहने वाले लोग हम हरियाणवी हैं। हाँ, जाति हमारी उपजातियां, जातियां, कास्ट, सब कास्ट सब बने हुए हैं, तो उस कास्ट में कोई खत्री है, कोई अरोड़ा है, क्यों? यही है ना। तो मैं अगर कहीं कमी है तो उसको पूरा करने के लिए अरोड़ा खत्री ये लिखा जाए, पंजाबी न लिखा जाए, ये आपकी मांग है, इससे मैं सहमत हूं, जरूर उसको पूरा करा जाए।
पूर्व प्रधानमंत्री और बीजेपी के दिग्गज नेता अटल बिहारी वाजपेयी की आज पुण्यतिथि है और जिसको लेकर देश के कई बड़े नेताओं ने उन्हें श्रद्धांजलि दी है। तो आपको बता दें कि आज अटल बिहारी वाजपेयी की पहली पुण्यतिथि है, देश के कई बड़े नेताओं ने उन्हें श्रद्धांजलि दी। तो दिल्ली में उनके समाधि स्थल सदैव अटल पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री AMIT SHAH समेत कई बड़े नेताओं ने पहुंचकर उन्हें श्रद्धांजलि दी है। पिछले साल लंबी बीमारी के बाद 16 अगस्त को अटल बिहारी वाजपेयी का निधन हो गया था। पूरे देश में शोक की लहर थी और आज उनकी पहले पुण्यतिथि पर देश के कई बड़े नेताओं ने उन्हें श्रद्धांजलि दी। तो वहीं पूरा देश अटल जी को आज याद कर रहा है। तो आइए अब ग्राफिक्स के जरिए नजर डालते हैं अटल जी के राजनीतिक सफर पर। तो अटल जी सैंतालीस साल संसद के सदस्य रहे, 10 बार लोकसभा और 2 बार राज्यसभा के लिए वो चुने गए। तो आपको वाजपेयी की राजनीतिक सफर ग्राफिक्स के जरिए हम आपको समझा रहे हैं। उन्नीस सौ बासठ और उन्नीस सौ छियासी में राज्यसभा के लिए निर्वाचित हुए थे अटल बिहारी वाजपेयी। तो उन्नीस सौ छियानवे से 2004 के बीच तीन बार पीएम रहे देश के। तो उन्नीस सौ चौरासी में ग्वालियर से चुनाव हार गए थे। तो ग्राफिक्स के जरिए हम आपको बता रहे हैं कि अटल जी का राजनीतिक सफर किस तरह से रहा। तो अटल जी को सैंतालीस साल संसद के सदस्य रखा गया, तो 10 बार लोकसभा और 2 बार राज्यसभा के लिए उनको चुना गया। उन्नीस सौ बासठ और उन्नीस सौ छियासी में राज्यसभा के लिए निर्वाचित हुए अटल बिहारी वाजपेयी। तो वहीं उन्नीस सौ छियानवे से 2004 के बीच तीन बार वो पीएम भी रहे और उन्नीस सौ चौरासी में ग्वालियर से चुनाव हार गए थे।
तो अटल बिहारी वाजपेयी को आज पूरा देश याद कर रहा है, तो वहीं लखनऊ में भी पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की पहली पुण्यतिथि पर लोक भवन में सभा हुई, जहां पर उनको श्रद्धांजलि दी गई। इस मौके पर सीएम योगी आदित्यनाथ ने उन्हें श्रद्धांजलि दी। तो आपको बता दें कि लखनऊ में पूर्व पीएम अटल बिहारी वाजपेयी की पहली पुण्यतिथि पे लोक भवन में श्रद्धांजलि सभा हुई थी। योगी आदित्यनाथ ने आ, उनको श्रद्धांजलि दी। मुख्यमंत्री के अलावा बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह समेत तमाम नेताओं ने अटल बिहारी वाजपेयी को श्रद्धांजलि दी। इस दौरान उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी मौजूद थे। तो लखनऊ में इस श्रद्धांजलि सभा का आयोजन किया गया था, जहां पर मुख्यमंत्री के अलावा बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह समेत तमाम नेताओं ने अटल बिहारी वाजपेयी को श्रद्धांजलि दी। लंबे वक्त से बीमार चल रहे पूर्व वित्त मंत्री अरुण जेटली एम्स में भर्ती हैं, जिन्हें देखने के लिए आज राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद एम्स पहुंचे, जहां उनका हालचाल उनकी तरफ से जाना गया। तो आपको बता दें कि अरुण जेटली की तबीयत पहले से ज्यादा बिगड़ गई है। जेटली पिछले एक हफ्ते से एम्स के आईसीयू में एडमिट हैं। तो एम्स में 9 अगस्त की रात को अरुण जेटली को भर्ती कराया गया था। कई डॉक्टरों की टीम जेटली की स्थिति की लगातार मॉनिटरिंग कर रही है और इसी बीच जेटली को देखने के लिए राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद एम्स पहुंचे। तो ये बताया जा रहा है कि अरुण जेटली की जो तबीयत है वो पहले से और ज्यादा बिगड़ गई है और उन्हीं का हालचाल जानने के लिए राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद एम्स पहुंचे। तो आपको बता दें कि पिछले एक हफ्ते से एम्स में भर्ती हैं पूर्व वित्त मंत्री अरुण जेटली। चुनाव आयोग की तरफ से वोटर कार्ड को आधार से लिंक करने की मांग की गई है, जिसको लेकर चुनाव आयोग ने कानून मंत्रालय को चिट्ठी लिखी है और इस चिट्ठी के तहत ये मांग की गई है कि वोटर कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करने की इजाजत उन्हें मिलनी चाहिए। इससे फर्जी वोटर कार्डों पर रोक लगेगी और ये कदम राष्ट्रहित में भी है। तो मामले में चुनाव आयोग पहले भी सरकार से आग्रह कर चुका है, लेकिन तब आधार मामला सुप्रीम कोर्ट में लंबित होने की वजह से टल गया था। तो अब इसको लेकर चुनाव आयोग ने वोटर कार्ड को आधार से लिंक करने की मांग को लेकर आयोग की तरफ से कानून मंत्रालय को चिट्ठी लिखी गई है। तो आयोग ने कहा है कि वोटर आईडी कार्ड के साथ आधार कार्ड को लिंक करने की इजाजत उसे मिले और इससे फर्जी वोटर कार्डों पर जो रोक है वो लग सकेगी, जो क-, ये कदम राष्ट्रहित में भी है। तो इसको लेकर कानून मंत्रालय को चुनाव आयोग की तरफ से चिट्ठी लिखी गई और इस चिट्ठी के जरिए ये मांग की गई है कि वोटर कार्ड को आधार कार्ड से लिंक किया जाए।
पहलू खान की हत्या केस में अलवर जिला अदालत की तरफ से छह आरोपियों को बरी करने के बाद अब सियासत भी तेज हो गई है। कांग्रेस की महासचिव प्रियंका गांधी और बीएसपी सुप्रीमो मायावती की तरफ से लोअर कोर्ट के इस फैसले को चौंकाने वाला बताया है। देखिए रिपोर्ट।
बहुचर्चित अलवर मॉब लिंचिंग केस एक बार फिर से सुर्खियों में है। पिछली बार भीड़ के इंसाफ की चर्चा थी, इस बार परिवार को न मिले इंसाफ पर चर्चा है। राजस्थान की लोअर कोर्ट ने सबूत के अभाव में सभी छह आरोपियों को बरी कर दिया। एक तरफ परिवार केस को हाईकोर्ट ले जाने की बात कर रहा है, तो दूसरी तरफ इस पर राजनीति से लेकर बॉलीवुड तक ने इस पर प्रतिक्रिया दी है।
ढाई साल से हम बैठा हाँ, हमने कुछ भी ना, या केस के ऊपर केस लड़ रहा और फिर हमारा बच्चा नहीं रख दिया, भाई हम आगे जाएंगे।
कोर्ट ने जो फैसला किया यानी कि ये गलत फैसला आया है, यानी कि हमको इंसाफ नहीं मिला, हमारे पापा को नहीं मिला इंसाफ। हमारा अगला कदम ये है, हम आगे सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और दोबारा वहाँ से फिर दोबारा लड़ेंगे। हम इतने हमें इंसाफ नहीं मिला इतना हम लड़ता रहेंगे।
हालांकि कोर्ट ने घोर लापरवाही के लिए पुलिस को फटकार लगाई है। वहीं फैसले के बाद राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत ने मामले की जांच के आदेश दे दिए।
पहलू खां वाले मामले में भी सरकार ने निर्णय किया है कि इसका हम अपील करेंगे।
इसके जरिए सरकार जानना चाहती है कि कहीं जानबूझकर जांच को प्रभावित तो नहीं किया गया, केस की सही ढंग से जांच हुई है कि नहीं हुई। जिस वीडियो को पूरे देश ने देखा, उस वीडियो को कोर्ट ने सबूत मानने से इनकार कर दिया। कोर्ट ने कहा कि पुलिस ने वीडियो की एफएसएल जांच नहीं कराई। पहलू खान के परिवार को इंसाफ की आस अब भी बाकी है। 1 अप्रैल 2017 को हरियाणा के नून के रहने वाले पहलू खान और उनके बेटों की कुछ लोगों ने बेरहमी से पिटाई कर दी थी। इलाज के दौरान पहलू खान की मौत के बाद पुलिस ने हत्या मामले में दो नाबालिग समेत आठ लोगों को गिरफ्तार किया था। देश में मॉब लिंचिंग की घटनाएं बढ़ती चली जा रही है। देश के राज्यों ने इसको लेकर कानून भी बनाया, लेकिन जब तक लोग, सरकार और कानून मिलकर काम नहीं करेंगे, तब तक ना जाने मॉब लिंचिंग के कितने पहलू सामने आएंगे। मेवात से शफरुद्दीन के साथ अनु सिंह की रिपोर्ट, R9 TV.
Jammu Kashmir से आर्टिकल 370 अब इतिहास की बात है। राज्य में अब स्थिति सामान्य होने लगी है और जिंदगी रोजमर्रा की तरह हो रही है। फोन सर्विस भी शुरू कर दी गई है तो राज्य से धारा 144 भी हटा दी गई है। तस्वीरों में भी आप देख रहे हैं किस तरह से जो हालात है वो सामान्य दिखाई दे रहे हैं। तो जम्मू KASHMIR से अब ARTICLE 370 इतिहास की बात हो गया है। राज्य में अब जिंदगी रोजमर्रा की तरह होती हुई दिखाई दे रही है, जो आप तस्वीरों में देख रहे हैं। तो फ्लाइट्स और दूसरी जरूरी सेवाएं अब सामान्य हो रही हैं। तो श्रीनगर से कल रात में फ्लाइट शुरू हो गई है। ARTICLE 370 हटने के बाद ये पहली फ्लाइट थी। तो वहीं जम्मू से DHARA 144 को भी हटा दिया गया है। जो फोन सर्विस बंद कर दी गई थी वो भी वापस से शुरू हो गई है। तो वही फ्लाइट्स और दूसरी जरूरी सेवाएं भी अब सामान्य हो रही है। तो ARTICLE 370 हटने के बाद ये पहली फ्लाइट थी जो श्रीनगर से कल रात से जो फ्लाइट है वो शुरू हो गई है। तो अनुच्छेद 370 हटने के बाद ये पहली फ्लाइट थी। तो अब जो स्थिति है वो जम्मू KASHMIR में सामान्य होती हुई दिखाई दे रही है। अब खबरों में आगे बढ़ेंगे। बीजेपी सांसद RUPA GANGULY के बेटे आकाश मुखर्जी को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। आपको बता दें कि आकाश मुखर्जी पर नशे में गाड़ी चलाने का आरोप है, जिसके बाद उनको हिरासत में लिया गया। हालांकि इस पूरे मामले को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को RUPA GANGULY ने एक ट्वीट भी किया है। तो आपको बता दें तो बीती रात रॉयल कलकत्ता गोल्फ क्लब की बाउंड्री वाले में आकाश की गाड़ी ने टक्कर मारी। इसके बाद दीवार का हिस्सा कार पर गिर गया और आकाश को इस हादसे में मामूली चोट आई है। जब पुलिस ने जांच की तो आकाश नशे में था। हादसे के बाद RUPA GANGULY ने पीएम को टैग करते हुए एक ट्वीट भी किया है कि मेरा बेटा मेरे आवास के पास दुर्घटना का शिकार हो गया, मैंने पुलिस को फोन किया ताकि वो इसके कानूनी पहलुओं को देखे, कृपया कोई पक्ष नहीं लिया जाए। तो यहां पर बीजेपी सांसद RUPA GANGULY की तरफ से ये ट्वीट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किया गया। तो पुलिस के रुख से परेशान होकर उन्होंने ये ट्वीट किया है और उन्होंने ट्वीट करते हुए कहा कि जो मेरा बेटा है वो मेरे आवास के पास दुर्घटना का शिकार हो गया। तो ये आपको तस्वीरें भी हम दिखा रहे हैं उस ट्वीट की। तो इस ट्वीट में साफ लिखा है कि मैंने पुलिस को फोन किया ताकि वो इसके कानूनी पहलुओं को देखे, कृपया कोई पक्ष नहीं लिया जाए, कोई राजनीति ना की जाए, ना मैं गलत करती हूं ना गलत सहती हूं, मैं बिकाऊ नहीं हूं। तो ये ट्वीट बीजेपी सांसद RUPA GANGULY की तरफ से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किया गया। आपको बता दें कि बीते रात जो है हादसे का शिकार हुए थे आकाश मुखर्जी और पुलिस का ये आरोप है कि जिस वक्त ये हादसा हुआ आकाश मुखर्जी नशे में गाड़ी चलाने का जो आरोप है वो उन पर लगा है। इसी आरोप के तहत पुलिस ने उन्हें हिरासत में ले लिया है और अब RUPA GANGULY की तरफ से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ट्वीट कर मदद मांगी गई है। उनकी तरफ से कहा जा रहा है कि इस पूरे मामले में ना राजनीति की जाए, ना मैं गलत करती हूं, ना मैं गलत सहती हूं।
हरियाणा में विधानसभा चुनावों की तैयारियाँ जोरों पर हैं। सीएम मनोहर लाल इन तैयारियों के बीच हरियाणा में जन आशीर्वाद यात्रा निकालेंगे और इन्हीं तैयारियों को लेकर इंद्री में कर्णदेव कंबोज ने कार्यकर्ताओं के साथ बैठक की, मुलाकात कर वहाँ की तैयारियों का जायजा लिया है। तो ये इंद्री की तस्वीरें आपके टीवी स्क्रीन पर हैं, आप देख सकते हैं किस तरह से राज्य मंत्री कर्णदेव कंबोज कार्यकर्ताओं के साथ बैठक उनकी तरफ से की गई और तैयारियों का जायजा उन्होंने लिया है। तो आपको बता दें कि सीएम मनोहर लाल जन आशीर्वाद यात्रा निकालेंगे। तो हरियाणा में विधानसभा चुनाव बेहद नजदीक है और इसी को लेकर तमाम राजनीतिक दल अपनी जोर आजमाइश में लगे हुए हैं। तो वहीं सरकार की तरफ से भी पूरी जो तैयारियाँ हैं वो की जा रही हैं। तो सीएम मनोहर लाल पूरे प्रदेश भर में जन आशीर्वाद यात्रा निकालेंगे। तो इंद्री में सीएम मनोहर लाल की यात्रा की तैयारियों को लेकर राज्य मंत्री कर्णदेव कंबोज ने कार्यकर्ताओं के साथ बैठक की और तैयारियों का जायजा लिया। और अब खबर फतेहाबाद से है। फतेहाबाद में सिविल अस्पताल में फार्मासिस्टों की तरफ से प्रदर्शन किया गया, नारेबाजी कर विरोध यहां पर उनकी तरफ से जताया गया, जो आप तस्वीरों में साफ देख रहे हैं। फार्मासिस्टों की तरफ से सैलरी बढ़ाने की मांग जो है वो की गई है। तो इसी मांग को लेकर नारेबाजी जो है फार्मासिस्टों की तरफ से की गई। तो सिविल अस्पताल की तस्वीरें हैं जहां पर आप देख सकते हैं किस तरह से वो अपने रोष को जाहिर कर रहे हैं। फार्मासिस्टों की मांग है कि एनएमसी बिल में जिन 25 दवाइयों का जिक्र है उन्हें प्रेस्क्राइब करने का अधिकार भी उन्हें ही दिया जाए। तो फार्मासिस्ट इस संबंध में 18 अगस्त को करनाल में एकजुट होकर सीएम को ज्ञापन सौंपने की तैयारी में है। लेकिन उससे पहले आप देख सकते हैं कि किस तरह से फार्मासिस्टों में नाराजगी है और नारेबाजी कर फार्मासिस्टों ने सैलरी बढ़ाने की मांग की। तो वहीं उन्होंने ये भी मांग की है कि एनएमसी बिल में जिन 25 दवाइयों का जिक्र है उन्हें प्रेस्क्राइब करने का अधिकार भी उन्हें दिया जाए। और इसी के साथ 18 अगस्त को करनाल में उन्होंने एकजुट होकर सीएम को ज्ञापन सौंपने की तैयारी की बात भी कही। और अब खबरों में आगे बढ़ेंगे और अब बात करेंगे उत्तर प्रदेश की रामपुर की। रामपुर से समाजवादी पार्टी के सांसद आजम खान की मुश्किलें एक बार फिर से बढ़ गई हैं और अब पुलिस की रडार पर आजम का हमसफर रिजॉर्ट है। तो पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए आपको बता दें कि रिजॉर्ट से 1000 मीटर अवैध कब्जा हटाया है, रिजॉर्ट की दीवार भी गिरा दी गई है। तो आरोप है कि रिजॉर्ट सरकारी जमीन पर बना हुआ है। तो रामपुर से समाजवादी पार्टी के सांसद है आजम खान और उनकी मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं और अब पुलिस की रडार पर आजम खान का हमसफर रिजॉर्ट आ गया है। पुलिस ने प्रशासन की तरफ से रिजॉर्ट पर बड़ी कार्रवाई करते हुए रिजॉर्ट के 1000 मीटर अवैध कब्जे को हटाया गया है।
तो रिजॉर्ट की दीवार भी जो है वो गिरा दी गई है। आप देख सकते हैं किस तरह से जो कार्रवाई है वो आजम खान के हमसफर रिजॉर्ट पर की गई है पुलिस की तरफ से। पुलिस प्रशासन पूरी सख्ती के मोड में जो है वो दिखाई दे रहा है। तो आरोप है कि रिजॉर्ट सरकारी जमीन पर बना हुआ है, तो 1000 मीटर अवैध जो कब्जा है वो रिजॉर्ट से पुलिस प्रशासन की तरफ से हटाया गया है। और अब बात यूपी के संभल की। यूपी के संभल से शर्मसार कर देने वाली एक तस्वीर सामने आई है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि बाइक सवार युवक किस तरह से एक नाबालिग के साथ छेड़खानी कर रहे हैं और अब ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है। तो ये तस्वीरें हैं संभल की, जहां आप इन तस्वीरों को देखकर आप देख सकते हैं कि किस तरह से खुद को शर्मसार आप महसूस करेंगे। बाइक सवार युवक एक नाबालिग के साथ छेड़खानी कर रहे हैं। ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो चुका है और वीडियो वायरल हुआ तो पुलिस की नींद भी खुली। तो पुलिस ने चार लोगों को खिलाफ जो है वो मामला दर्ज कर लिया है। हालांकि अभी तक कोई गिरफ्तारी की जो बात है वो सामने नहीं आ रही, लेकिन ये तस्वीरें बेहद शर्मसार करने वाली हैं, जहां पर एक नाबालिग को किस तरह से ये बाइक सवार छेड़ रहे हैं। वहां मौजूद लोगों की तरफ से भी कोई बीच बचाव कराने की कोशिश नहीं की जा रही है। तो वहीं पुलिस पर भी सवाल खड़े हो जाते हैं कि आखिर सोशल मीडिया पर इस वीडियो को वायरल होने के बाद ही क्यों पुलिस जागती है, क्यों इस तरह की अराजक माहौल प्रदेश में बना हुआ है। यूपी के संभल की ये तस्वीरें और बेहद शर्मसार करती हैं। पुलिस प्रशासन सवालों के घेरे में। हालांकि पुलिस का कहना है कि इस वीडियो के वायरल होने के बाद जो चार लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। लगातार हो रही बारिश से अभी लोग संभले भी नहीं थे कि अब एक बार फिर से तमाम राज्यों में अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग का कहना है कि देश के नौ राज्यों में भारी बारिश हो सकती है, जिसको लेकर अलर्ट जारी कर दिया गया है। तो इस वक्त मध्य प्रदेश के 36 जिले मूसलाधार बारिश की चपेट में है। भयंकर बाढ़ के चलते अब तक 32 लोगों की मौत हो चुकी है। तो बारिश की वजह से नर्मदा, शिवनाथ, बेतवा और ताप्ती नदियां उफान पर है और इसी बीच अब मौसम विभाग की तरफ से जो ये चेतावनी जारी की गई है कि देश के नौ राज्यों में भारी बारिश हो सकती है और इसी को लेकर आने वाले दिनों को लेकर तमाम राज्यों में अलर्ट जारी किया गया है। तो आपको बता दें कि इस वक्त जो मध्य प्रदेश के 36 जिले हैं वो मूसलाधार बारिश की चपेट में है। कई जगह पर बाढ़ के चलते लोगों की मौत भी हो चुकी है और इसी को लेकर इस तरह की कोई घटना ना हो, लोगों को कोई नुकसान ना पहुंचे, इसको लेकर तमाम राज्यों में अलर्ट जारी कर दिया गया है। तो मौसम वैज्ञानिकों ने देश के नौ राज्यों में भारी बारिश की आशंका जाहिर की है। और इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आगे भी जारी खबरों का सिलसिला आप देखते रहिए R9 TV.